हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल हिंदी कानूनी जानकारी में। आज हम बात करेंगे CrpC की धारा एक सौ उनसत्तर यानी कि 169 के बारे में। यदि आप CrpC से रिलेटेड पिछली धाराओं का अध्ययन करना चाहते हैं तो आप यहां पर क्लिक करें। आई बटन पर क्लिक करेंगे तो यहां से आपको CrpC के पिछले वीडियो मिल जाएंगे। हम बात करते हैं CrpC की धारा 169। ये कहती है कि जब साक्ष्य अपर्याप्त हो तब अभियुक्त को छोड़ा जाना। हमने CrpC की धारा 168 यानी कि पिछली धारा में हमने पढ़ा था कि यदि कोई पुलिस अधिकारी कोई इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट तैयार करता है तो वह थाने के इंचार्ज को वह रिपोर्ट प्रस्तुत करेगा, और ये भी समझा था कि थाने का इंचार्ज उस रिपोर्ट का क्या करेगा। तो थाने का इंचार्ज क्या करेगा? थाने का इंचार्ज यहाँ पे लिखा हुआ है ना CrpC की धारा 169 में क्या लिखा हुआ है कि जब साक्ष्य अपर्याप्त हों तब अभियुक्त को छोड़ा जाना। यानी कि यदि साक्ष्य अपर्याप्त हैं, पूरे साक्ष्य नहीं हैं और साक्ष्य का कोई आधार भी अब बचा नहीं है, अपराध का कोई आधार बचा नहीं है, नहीं कोई, तब ऐसे समय में अभियुक्त को पुलिस थाने में या पुलिस कस्टडी में रखने से क्या फायदा। ऐसे समय में पुलिस कस्टडी में से उस व्यक्ति को छोड़ दिया जाएगा। कौन छोड़ेगा? थाने का इंचार्ज। किसकी रिपोर्ट पर? जो पुलिस अधिकारी जिसने इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट थाने के भारसाधक अधिकारी को यानी कि इंचार्ज को सौंपी है। तो वह विचार करेगा उस रिपोर्ट पर और उसको लगता है कि छोड़ देना चाहिए आदमी को तो छोड़ देगा, लेकिन उससे पहले बॉन्ड भरवा लेगा वो कि भैया जब भी तुमको बुलाएं थाने में तो तब आना पड़ेगा आपको। इस, इस प्रकार का बॉन्ड भरवा करके और उस व्यक्ति को यानी कि अभियुक्त को यानी कि जिसने अपराध किया उसको छोड़ देगा। क्या लिखा हुआ है हम पढ़ते हैं किताबी लैंग्वेज में क्या लिखा हुआ है। इसमें लिखा हुआ है कि यदि इस अध्याय के अधीन अन्वेषण पर पुलिस थाने के भारसाधक अधिकारी को यह प्रतीत होता है, अन्वेषण यानी कि इन्वेस्टिगेशन समझ लेना, तो अन्वेषण पर पुलिस थाने के भारसाधक अधिकारी को यह प्रतीत होता है कि ऐसा पर्याप्त साक्ष्य या संदेह का उचित आधार नहीं है जिससे अभियुक्त को मजिस्ट्रेट के, मजिस्ट्रेट के पास भेजना न्याय संगत है, तो ऐसा अधिकारी उस दशा में जिसमें वह व्यक्ति अभिरक्षा में है यानी कि पुलिस कस्टडी में है वो व्यक्ति, वो उसके द्वारा प्रतिभूओं सहित या प्रतिभूओं रहित, या तो गारंटरों के साथ या गारंटरों के बिना, जैसा कि पुलिस थाने के भारसाधक अधिकारी को लगे वैसा, जैसा ऐसा जैसा ऐसा अधिकारी निर्दिष्ट करे यानी कि जैसा अधिकारी वो चाहे, यह बंध पत्र निष्पादित करने पर उसे छोड़ देगा। कौन सा बंध पत्र निष्पादित करने पर उसे छोड़ देगा? किसे छोड़ देगा? अभियुक्त को, जिसके बारे में ये संदेह है कि उसने अपराध किया, ऐसे व्यक्ति को छोड़ देगा। कौन से वाले बंध पत्र पे? ऐसे बंध पत्र पे जिसमें यह अपेक्षा की जाए कि ऐसे मजिस्ट्रेट के समक्ष हाजिर होगा जो पुलिस रिपोर्ट पर ऐसे अपराध का संज्ञान करने के लिए और अभियुक्त का विचारण करने या उसे विचारार्थ सुपुर्द करने के लिए सशक्त है। यानी कि पहले ऐसा बंधपत्र तैयार किया जाएगा जो ये सशक्त करता हो कि जब भी पुलिस थाने के भार साधक अधिकारी द्वारा उसे बुलाया जाएगा तब, मजिस्ट्रेट के समक्ष उसको बुलाया जाएगा तब, मजिस्ट्रेट के समक्ष उसको सुपुर्द किया जा सके तब, ऐसी परिस्थितियों में वह व्यक्ति उपस्थित होगा। ऐसा बंधपत्र निष्पादित करने पर ऐसे अभियुक्त को, यानी कि जिसके बारे में यह संदेह किया जा रहा है कि उसने कोई अपराध किया है, ऐसे व्यक्ति को छोड़ दिया जाएगा। ये कहती है CrPC की धारा 169। यदि आप CrPC से रिलेटेड या आईपीसी से रिलेटेड समस्त धाराओं का अध्ययन करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर क्लिक करें। आई बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपको CrPC के और आईपीसी के संपूर्ण वीडियो मिल जाएंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो यदि आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन प्रेस कर दें ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। ये वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।